अमेरिका ने पाकिस्तान को एक बार फिर उसकी हद बता दी है अमेरिका में पाकिस्तान की राजदूत जलील अबास जिलानी ने वो हरकत की है जिस पर पूरे पाकिस्तान को अमेरिका ने एक सख्त संदेश दिया है दरसल पाक राजदूत ने ट्विटर पर एक तस्वीर शेयर की थी जिसमें वो पत्नी के साथ अमेरिका की फर्स्ट लेडी मिशेल ओबामा के साथ खड़े हैं अमेरिका ने कहा है कि पाकिस्तानी राजदूत ने उनका फरोसा तोड़ा है अमेरिका की नजर में राजदूद जलील का ये बरताओ आपत्ती जनक था और इसी वजह से उन्हें फटकार लगाई गई है हाला कि पाकिस्तान ने इन खबरों को खारिज किया है कि अमेरिका ने उसके राजदूद को फटकार लगाई है या नाखुशी जाहिर की है गोरतलब है कि अमेरिका की फर्स्ट लेडी मिशेल ओबामा मई महिने में सरप्राइज विजिट पर वशिंग्टन स्थित पाकिस्तानी अमबेसी पहुँची पाकिस्तानी राजदूद जलील अबबास जिलानी ने ट्वीटर पर मिशेल ओबामा के अमबेसी विजिट की ये तस्वीर शेयर की थी मिशेल के इस दोरे के कारणों का पता नहीं चला जबकि ये दोरा ऐसे समय में हुआ है जब दोनों देशों के रिष्टों में तलखी जारी है जिलानी ने मिशेल ओबामा के दोरे के बाद 27 मई को तस्वीर ट्वीट की और लिखा ये बेहत खुशी की बात है कि पाकिस्तानी एमबेसी ने अमेरिका की फर्स्ट लेडी की मेजबानी की हाला कि बाद में उन्होंने ट्वीट समेट सभी फोटोज डिलीट कर दी लेकिन तब तक फोटोज शेयर हो चुकी थी एनमेफ निउस की रिपोर्ट